दोस्तों, आपके सामने है ये रसमलाई। आप देख लीजिए, ये पहले ऐसी थी, जैसे ही हमने इसको दूध में डाला है, ये बड़ी भी हो गई है और फूल भी गई और एकदम सॉफ्ट भी हो गई। तो आप जानना चाहते हैं ना कि हमने इसे कैसे बनाया है? तो चलिए ज़ेबा खान आपको बताएंगे। इससे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और जो बेल का बटन दिख रहा है उसे प्लीज़ दबा दीजिए, इससे आपको रेसिपीज़ की अपडेट मिलती रहेगी। आज की हमारी ये रसमलाई रक्षाबंधन स्पेशल है, तो आप सभी को हैप्पी रक्षाबंधन फ्रॉम fullthaali की पूरी टीम। तो मेरे स्टाइल की रसमलाई बनाने के लिए हमने यहाँ पर आधा लीटर दूध ले लेना है, ठीक है। उसके अंदर हमने आधा चम्मच ग्रीन वाली इलायची का पिसा हुआ पाउडर डाल देना है, ठीक है। और हम उसमें शक्कर एक चम्मच डाल रहे हैं, आप अपने टेस्ट के हिसाब से आपको जितनी इसमें कम ज़्यादा करनी है आप बेशक कर सकते हैं, ठीक है। अब क्या करेंगे हम, आ, वो उधर बॉईल हो रहा है, यहाँ हम रसमलाई के जो बॉल्स है, पेड़े हैं, वो बना लेते हैं। तो एक कप हमने यहाँ पर मिल्क पाउडर चाहिए, ठीक है, और एक अंडा हम डालेंगे। अगर किसी को अंडे का ये येलो नहीं पसंद है तो वो निकाल लीजिएगा, ठीक है। और इसके अंदर हमने पाव चम्मच बेकिंग पाउडर डाल देना है। That's it, सिर्फ थ्री इंग्रेडिएंट्स है। और इसे हमने अच्छी तरीके से हाथों से आ, मसलते हुए हमने अच्छे से गूंद लेना है। बहुत सॉफ्ट हमने इसे गूंदना है। पहले मिक्स कर लीजिए, उसके बाद हम इसे गूंद लीजिए। टिप्स एंड ट्रिक्स आपको फॉलो करनी है। आ, वो ये है कि अगर आपका जो डव है वो पतला हो जाए तो इसमें दो चम्मच आप इमीडिएटली मिल्क पाउडर डाल दीजिएगा, और अगर बहुत ज़्यादा कड़क हो जाए तो इसमें दो चम्मच दूध के डाल दीजिएगा, ठीक है। इसमें शक्कर बिल्कुल भी नहीं पड़ेगी, ओके। सब करना क्या है कि इसे जब आपने अच्छे से हाथों से मसल के अच्छे से गूंद कर इसको आपने डव बना लिया है तो बस अपने हाथों पे और प्लेट पर तेल लगा लीजिए और इसे एक शेप दे दीजिए। जो रसमलाई का शेप होता है गोल गोल फ्लैट से, आप देख लीजिए, गोल करना है then उसे फ्लैट कर देना है। सो ये पेड़े जैसे हमने बना लेने हैं। तो चलिए बाकी के सारे के सारे हम रसमलाई बना लेते हैं, ठीक है ना। तो आप देख सकते हैं ये बनकर तैयार है। बस अब हमने क्या करना है, एक लास्ट एंड फाइनल स्टेप आपको हमारे साथ में फॉलो करना होगा। तो यहाँ देख सकते हैं आप दूध कंटिन्यूसली स्लो पर हो रहा है। तो बस अब करना क्या है, वन बाय वन आराम से सारी रसमलाई को उठाना है और दूध में डाल देना है। और बस आप तीन चार मिनट में ही देख लेंगे कि ये एकदम फूल गई है और सॉफ्ट हो गई है। बड़े एहतियात से आपको इसको फ्लिप कर देना है ताकि ये दूसरी तरफ से भी इसके अंदर अच्छी तरीके से ये जो दूध है वो चला जाए। तो आप देख लीजिए ये कितनी ब्यूटीफुल लग रही है, राइट। तो अब क्या करेंगे, दूध को बंद कर देते हैं और इसे दो मिनट तक ऐसे ही रखकर हम निकाल लेते हैं। तो दोस्तों देखा आपने, रसमलाई बनाना अब बच्चों का खेल हो गया है। <laughs> कितनी आसानी से और कितने कम इंग्रेडिएंट्स के साथ हमने इसे बना लिया है। और उसके बाद इसके ऊपर हमने केसर से इसे सजा भी दिया है। तो उम्मीद है कि आज की हमारी स्पेशल बनाई हुई ये रेसिपी आप पसंद करके लाइक करेंगे और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलेंगे। हाँ, फिर मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़।